Second hand phone buy करने जाओ तो स्कैम हर तरीके के हो सकते हैं। कभी पार्ट अंदर का बदला हो, कभी आप OLX पे बाई कर रहे हो तो आपने यूपीआई ट्रांसफर कर दिया हो लेने की वजह। इस तरीके के काफी सारे अलग अलग स्कैम आते हैं और स्कैमर भाई बहुत दिमाग लगा के आपको स्कैम करने की पूरी कोशिश करते हैं। यहां पे यार पिछले स्कैम तो आपने बहुत देख लिए कि यूपीआई हो गया या इधर हो गया उधर हो गया, लेकिन अब जो नया स्कैम आया है ये एकदम लेटेस्ट वाला, एकदम खतरनाक वाला है, क्योंकि इसके अंदर आप फेस टू फेस लेके फोन में पैसा दे के फोन लेके चला लो, घर ले जाओ, दो तीन महीने चला लो, उसके बाद जाके आपको पता चलता है कि आपने कर दी है बहुत बड़ी गलती, करना पड़ेगा आपको एक्स्ट्रा अमाउंट पे और हो जाओगा आपका पोपट। भाई ये वाला स्कैम ना बहुत ही खतरनाक है, ये चल रहा है OLX पे, इवन ऑफलाइन मार्केट में भी आपको ये चलता हुआ मिल सकता है। सावधान जरूर से हो जाओ। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरीके का स्कैम है, किस तरीके से आप इससे बच सकते हो। अगर आप जा रहे हो मार्केट में सेकंड हैंड मोबाइल लेने तो जरूर से इस वीडियो को देख लेना, ताकि आपको थोड़ा बहुत ज्ञान हो जाएगा कि किस तरीके का स्कैम चल रहा है और आप उससे बच सकते हो। बाकी इसके अलावा भी काफी सारे स्कैम रहते हैं, अलग-अलग रहते हैं, लेकिन ये वाला I think यार अभी तक का सबसे लुक्रेटिव वाला स्कैम है ना, जिसमें अब कुछ भी हो सकता है। मतलब आप फोन ले लो जाके चलाओगे तब भी आपका बर्बाद हो सकते हो यहाँ पे। तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना, उससे पहले अभी तक आपने नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब तो बस इतना कहूंगा कि रेड कलर वाला बटन दबा देना। एंड अगर आप वीडियो को एंड तक देखने के बाद वीडियो पसंद आती है, शेयर दबा के करना ताकि सब तक इंफॉर्मेशन पहुंच जाए जो भी यार मार्केट में सेकंड हैंड फोन लेने जाने की सोच रहे हैं। अब देखो इस स्कैम में होता क्या है, सबसे पहले तो मैं यार अपने भाई को thanks बोलना चाहूंगा, जिनको यार मैं ये फोन बेचता रहता हूं, जो भी मैं फोन रिव्यू के लिए लेता हूं, उन्हीं की वजह से इस स्कैम के बारे में मुझे पूरी डिटेल पता चली है। सबसे पहले क्या चीज है, आप गए यार OLX पे, आपने किसी से बात करी या ऑफलाइन मार्केट में भी गए, सेकंड हैंड फोन आपने देखा, चलाया, काफी अच्छा लगा, काफी अच्छी प्राइसिंग में भी वो आपको देखने के लिए मिल रहा है, आपने ले लिया, पैसे दे दिए, उधर कोई भी दिक्कत नहीं है। घर आया, आपने एक दो महीना फोन चलाया, चलाने के बाद पता चलता है कि आपका फोन हो चुका है लॉक और उसको फॉर्मेट के द्वारा भी अनलॉक नहीं किया जा सकता, सॉफ्टवेयर द्वारा भी अनलॉक नहीं किया जा सकता। लिखा हुआ आएगा कि आपके यहां पे पेमेंट है ड्यू, आपको पे करने होंगे तीन हजार, दस हजार, जिस हिसाब से भी पैसा वो रहता है, उसके बाद ही आपका जाके फोन अनलॉक होगा। और इसकी आप कंप्लेन भी नहीं कर सकते क्योंकि ये एक लीगली कॉन्ट्रैक्ट के बाद आपके फोन में ये चीज आती है। अब मैं समझाता हूं आपको, कुछ दिन पहले ध्यान होगा कि फ्लिपकार्ट ने लॉन्च किया था फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई, ध्यान आया, बहुत सारी वीडियो बनी थी उसके ऊपर, उसी से ये रिलेटेड स्कैम है। अब देखो उसके अंदर फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाय में क्या होता है कि आपकी जो भी एक्चुअल सेलिंग प्राइस है फोन की, फ्लिपकार्ट आप उस पर ऑफर देता है कि आप 70% अभी पे करो। मान लो दस हजार का फोन है, आपने यहाँ पे सात हजार रुपए पे कर दिए और सात हजार रुपए पे करके अपने पास ले जाओ। उसमें होता क्या है, ऑफर पीरियड के टाइम पे ही रहता है, मतलब आप एक साल ले लो, छह महीने ले लो, चौबीस महीने ले लो, छत्तीस मंथ ले लो, उसके बाद आपको यार इसकी जो रिमेनिंग प्राइस है उसको पे करना होगा। अगर आप पे नहीं करना चाहते हो तो फोन को वापस करना होगा। यहां पे ये स्कैम आता है, समझ रहे हो कहां मैं जा रहा हूं। अगर मान लो आपने पे नहीं किया तो आपका फोन हो जाता है लॉक। और यहीं पे आते हैं हमारे स्कैमर जो मंगवाते हैं फोन को वही यार सात हजार रुपए में, तो एक दो महीना चला लेते हैं, सेकंड हैंड हो गया, अगर नहीं भी चलाते हैं तब भी सात हजार रुपए का है।
आप जाते हो मार्केट में लेने OLX पे देखने, ऑनलाइन आप देखते हो कि इसकी प्राइसिंग यार दस हजार रुपए मिल रही है और वहां पे आपको पता चलता है कि एकदम सील पैक भी मान लो आपको सात हजार, आठ हजार रुपए, नौ हजार रुपए का मिल रहा है। तो कस्टमर क्या सोचेगा, भाई यार काफी सही डील मिल रही है यार, ऑनलाइन से सस्ता ऑफलाइन में मिल रहा है, मैं तो यहीं से लूंगा। इसी तरीके से मान लो यूज्ड भी है तो उसने सात हजार रुपए का खरीदा, चला के उसने छह हजार रुपए का बेचने का सोच लिया, फायदा तो उसको भाई एक हजार में दो महीने चला के कितनी सही चीज हो गई, लेकिन आपको लगेगा भाई काफी सही रेट में मिल रहा है मुझे ये, मैं तो आराम से ले लूंगा। आप जाओगे उसके पास, चलाओगे, देखोगे अच्छा है फोन, आप कंफर्म कर दोगे उसको, आप, आपने पे कर दिए सिक्स थाउजेंड रुपीज, आप तो घर ले आओगे फोन। आपको नहीं पता चलेगा कि यार यहाँ पे इसके अंदर लॉक वाला इंस्क्रिप्शन लगा हुआ है, जिससे अगर आपका इसका जो फाइनल अमाउंट है, रिमेनिंग अमाउंट है, अगर आप उस टाइम पीरियड के दौरान पे नहीं करते हो तो आपका फोन कंपनी लॉक कर देगी, बिल्कुल लॉक हो जाएगा, हर चीज के साथ लॉक हो जाएगा। आप इसको सॉफ्टवेयर से क्रैक नहीं कर पाओगे, फॉर्मेट करके क्रैक नहीं कर पाओगे, यूज नहीं कर पाओगे, कुछ भी नहीं कर पाओगे। ये एक इंस्क्रिप्शन वाला मेथड आपको देखने को मिलता है। सेम मेथड यार जियो फोन में भी आपको देखने को मिलता है, जो कि अभी रिसेंटली जियो ने लॉन्च किया है। ये चीज को बहुत ही घुमा फिरा के यार इसमें स्पैम लगा रखा है, बहुत ही सही डील है। मतलब आइडिया देखो यार कहां कहां से निकालते हैं कि मतलब वहां से सस्ते में खरीदा, आपको और बेच दिया सस्ते में, आपका तो फायदा हो रहा है कि आप देख रहे हो कि हाँ यार फायदा है, उसका भी फायदा ही हो रहा है। अगर आप देखो सील पैक भी अगर वो सात हजार रुपए वाला बेच दे रहा है आठ हजार में, एक हजार का तो उसका फायदा हुआ, हुआ या नहीं हुआ, लेकिन फोन तो बर्बादी हुई आपकी, फोन आपका चलेगा नहीं। तो ये वाला स्कैम आजकल बहुत ज्यादा चल रहा है मार्केट में, इसीलिए मैंने कहा सावधान हो जाओ। अगर आप OLX या सेकंड हैंड मोबाइल मार्केट में जाते हो लेने फोन, तो ये चीज को आप जरूर से देखो। क्या देखना है, आप फोन लेने गए मान लो यार, हाँ हर लोग तो स्कैम नहीं कर रहे हैं, लेकिन हाँ किस तरीके से पता चलेगा कि वो आपके साथ स्कैम कर रहा है, क्योंकि आप तो फोन चला के देख लोगे, I don't think कि आपको कहीं भी पता चलेगा कि यहाँ पे इशू है या यहाँ पे आपका फोन लॉक हो जाएगा। इसमें देखने के देखो तीन चार तरीके हैं, मैं यहाँ पे आपको एक दो बताता हूँ। सबसे पहला तरीका है, अगर जो बिल है, अगर जो बिल बॉक्स के अंदर आता है जो कि व्हाइट कलर वाला होता है पट्टी टाइप का, वो वाला बिल है, उसको आप देखो, उसके अंदर आपको लिटरली पूरा लिखा हुआ होगा कि किस अमाउंट में खरीदा है। एमआरपी चाहे जितनी भी हो उसमें लिखा हुआ नीचे आ जाएगा, इस एक्सचेंज भी किया है तो उसकी भी वैल्यू लिखी हुई आती है। इवन वहां पे यार कोई डिस्काउंट लगा है तो उसकी भी वैल्यू लिखी हुई आती है। मतलब दस हजार का फोन है, दस हजार ऊपर लिखा हुआ होगा, नीचे तीस हजार का डिस्काउंट भी लिखा होगा फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई का, और टोटल अमाउंट सेवन थाउजेंड लिखा होगा। अगर वो ये वाला बिल दिखाने से मना कर देता है, थोड़ा सा शेडी हो सकता है। अब सोच लो यार, मैं भी, मैं भी, मेरा भी बिल यार गायब हो जाता है इधर उधर, ये हो रहता है, ठीक है। तो आप उससे क्या कह सकते हो, आप उससे इंटरनेट बिल मांग सकते हो, लेकिन उसमें भी ध्यान रखना, अगर वो इंटरनेट बिल आपको अपने फोन में बस दूर से ऐसे दिखा रहा है या आपको भेज दे रहा है, उसको एडिट किया जा सकता है बहुत ही इजीली, कोरल से, फोटोशॉप से आराम से वो एडिट हो जाता है। इंटरनेट बिल में आपको कोई भी झंझट नहीं रहती है कि ये ऐसे दिख रहा है वो दिख रहा है, बहुत ही ईजिली एडिट हो जाता है। अब इसका तरीका क्या है इसको ओवरकम करने का, एडिट तो हो ही जाता है, ओवरकम करने का सबसे बेस्ट तरीका है भाई जो सेलर है उससे बोलो कि जहां से तुमने ऑर्डर किया है प्लीज मुझे वो दिखा दो। फ्लिपकार्ट से उसने ऑर्डर किया है, फ्लिपकार्ट पे पेज पे माई ऑर्डर्स में जाके आप उसका देख लो। सिंपल है कि उसका किस वैल्यू में बाई किया है उसने, दस हज़ार में बाई किया है, सात हज़ार में बाई किया है। अगर उसको ऐसा इशू रहता है कि नहीं दिखाना है तो उससे सिंपल बोलना, भाई तुम ये बुद्धू अपने जाके चाचा को बनाना, हमको नहीं, और आप बच सकते हो इस स्कैम से। ये चीज़ है, तरीके हैं जिससे आप थोड़ा और बेटर अपने अगर सेकंड हैंड बाई करते हो फ़ोन को तो ये देख पाओगे। बाकी I think यार फ़ोन के अंदर भी आपको लिखा हुआ ज़रूर ना ज़रूर कहीं ना कहीं मिलेगा कि ये फ़ोन फाइनेंसर द्वारा प्रोवाइड है। अब जियो तो बहुत ही बड़ा बड़ा हर जगह दिखाता है, मे बी रियलमी हो गया, सैमसंग हो गया, ये ना दिखाते हो तो ये चीज़ आपको देखनी पड़ेगी। फिलहाल तो मैं इस स्कैम से दूर ही हूँ, अभी तक तो मैं नहीं फंसा हूँ। अगर आपके द्वारा इस तरीके कोई स्कैम आपके पास आया है, आपको पता चला है, ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बताना। मे बी मेरी हेल्प के साथ साथ आपकी भी हेल्प हो और जो वीडियो देख रहे हैं उनकी भी हेल्प हो जाए। और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर ज़रूर से करना। अगर आप सेकंड हैंड फ़ोन बाई करने जा रहे हो तो प्लीज़ यार इस चीज़ का ज़रूर से ध्यान रखना। I hope आपको ये वीडियो ज़रूर से हेल्पफुल लगी होगी, तो लाइक सब्सक्राइब शेयर। मिलता हूँ वीडियो में, till then take care, bye bye.